शिमला में जो हिंदू संगठन है आम जंता है वो सडकों पर उत्री हुई है किस प्रकार से एक अवैद मस्जिद को लेकर वहां की जंता अपने आवाज को बुलंद कर रही है यह हम सब देख रहे है तो रूरल डेवलाप्मेंट मिनिस्टर अनिरुद्ध सिंग है अनिरुद्ध सिंग जी ने सदन के पटल पे अभी चंद दिनों पहले कहा कि यह जमात के लोग कहां से आ गए केवल दो परिवार थे इस एरिया में अब उन्नीस सो परिवार आ गए है और इतना बड़ा एक अवैद मस्जिद बनके खड़ा हो गया है 45 बार 45 ताइमस दे मुनिसिपल कोर्ट है सर्वड नोटिस तो दी मस्जिद तो दी मॉस्क तो प्रड्यूज पेपर्स अव लिगालिटी राहूल गांदी की मोहबबत की दुकान ये केवल हिमाचल प्रदेश में हिंदूओं के उपर लाठी चार्ज और टीर गैस नहीं छुड़वा रही है ये करनाटक में गनेश विशर्जन के समय गरेश मूर्ति के उपर चपल फिकवाने से लेकर पत्थर फिकवाने का काम भी कर रही हिंदूओं पर लाठी चार्ज अवैद मस्जिदों का रिचार्ज ये नहीं चलेगा चिमला में जो हिंदू संगठन है आम जनता है वो सडकों पर उत्री हुई है किस प्रकार से एक अवैद मस्जिद को लेकर वहां की जनता अपने आवाज को बुलंद कर रही है ये हम सब देख रहे है बड़ा स्पष्ट है कि वो मस्जिद अवैद है ये हभी स्पष्ट है क क्यूंकि उनके खुद के मंत्री ने कांग्रेस के मंत्री जो रूरल डेवलाप्मेंट मिनिस्टर अनिरुद्ध सिंग है अनिरुद्ध सिंग जी ने सदन के पटल पे अभी चंद दिनों पहले कहा कि ये जमात के लोग कहां से आ गए ये वो लोग है जो लड़कियों के विशय में भी कहा केवल दो परिवार थे इस एरिया में अब 1900 परिवार आ गये हैं और इतना बड़ा एक अवैद मस्जिद बनके खड़ा हो गया है ये खुद अनिरुद्ध सिंग जो उनके मंत्री है उन्होंने कहा अनिरुद्ध सिंग जी के खिलाफ कांग्रेस ने ही मोर मुनिसिपल कोट पैंतालीस बार। inviting टाइमस दे मुनिसिपल कोट असरव्ड नोटिस लफ नोटिस भी मस्जीद नहीं कर आया है। उसके बाद भी कॉंग्रेस पार्टी का जो अपीजमेंट का रवया है वहां हम देख रहे हैं इतना ही नहीं यह जो मुहबबत की दुकान है राहूल गांदी की मुहबबत की दुकान यह केवल हिमाचल प्रदेश में हिंदूओं के उपर लाठी चार्ज और टीर गैस नहीं छुड़वारी है यह करनाटक में गनेश विशर्जन के समय गरेश मूर्ति के ऊपर चपल फिकवाने से लेकर पत्थर फिकवाने का काम भी कर रही है यह राहूल गांदी के मुहबबत के दुकान का आलम हो गा ही अब इलहान ओमार से मिलेंगे तो मस्जिदों से जो करनी है जिस बरबरता के साथ हिंदूओं के उपर लाठी चार्ज हुआ है भारतिय जनता पार्टी उसके खिलाफ आवाज बुलंद करती है महिलाओं के साथ भी अत्याचार हुआ है पुलीस का यह बरबरता उचित नहीं है हिंदूओं पर लाठी चार्ज अवैद लोगों का नारा था कल और मुझे लगता है लोगों के नारे में दम है हिमाचल ने ठाना है देव भूमी को बचाना है इसमें कोई बुराई नहीं जहां अवैद्धता रहेगी और जैसे कि उनके मंत्री ने खुद कहा है कि लड़कियों के साथ दुराचार किया जाता है यह देव भूमी को बचाना ही पड़ेगा और चन्द दिनों पहले अकबारों में हमने पढ़ा कि किस प्रकार से कुछ समुदाय के लोगों ने वहां के लोकल बिजनेसमैन को मारा है मुझे जहां तक नाम याद आ रहा है वो शायद यस्पाल सिंग है उनकी पिटाई की गए औ और इस प्रकार लोकल बिजनेसमैन की पिटाई हूँ आज वहां लोकलाईट सुरक्षित नहीं है या उचीत नहीं है इस स्टोरी ऑफ अपीजमेंट उस्टॉक्टप्वर्ड तेलोव शुद टेक है उन कोर्श